हेलो दोस्तों मैं आप सबका अपने डिवाइन चैनल स्यू सकती में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ दोस्तों अक्सर क्या होता है कि जो डिवाइन फेम नाइन होती है उन्हें बहुत ज़दा इनर वर्क दिया जाता है गौड के द्वारा अपने डिवाइन को अवेकन करने के लिए भी उन्हें इनर वक दिया जटा है और सबसे पहले डिवाइन फेम नाइन पहले अवेकन होती है है200 मैसकलान बाद में अवेकन होता है तो चलिए दोस्तो इस पर हम आज प्रकास डालते हैं आसा करती हूँ आप इसे बहुत अच्छे से सुनेंगे चितनी भी Divine Fem9 इस वीडियो को देख रही है तो आज वो जान जाएंगे कि पहले उसे क्यों पहले अवेकन किया गया दोस्तो Divine Fem9 लाइफ के बारे में तब जानना स्टार्ट करती है जब उसे पता चलता है कि वो इस ट्विन फ्लिम जर्नी में है और इस बात की उसे तब जानकारी होती है जब वो अपने काउंटर पार्ट से मिलती है उस काउंटर पार्ट से जिसका वो बच्पन से वेट करती है लेकिन जब इन दोनों का सेपरेशन होता है तब D.F. उसे बार-बार भूलने की कोसिस करती है लेकिन वो अपने D.M. को भूल नहीं पाती है वो सोशी है कि आखिर ये कैसा कनेक्शन है जो समझ नहीं आता लेकिन दिरे-दिरे उसे पता चलता है कि वो नंबर्स देखती है हर जगा उसे सिंक्रोनिसिटी होने लगती है उसे एंजल्स नंबर दिखाई देते हैं कि डिवाइन एंजनस नबर दिखाई देते हैं 1111 122333 और बहुत सारे उसकी ड्रीम्स भी आते हैं और ट्विन फ्लिम्स के वीडियो पॉप अप होने लगते हैं उस डिवाइन फेम नाइन के सामने और जब वो इस जर्णी को अंडरस्टैंड करने लगती पहले तो वो इसे इ ट्विन फ्लिम्स जर्णी है क्या उसके बाद जब वो धीरे धीरे इस जर्णी में आगे बढ़ती है तब समझ में आता है कि वो एक ट्विन फ्लिम्स जर्णी में है और फिर जब वो इसके धीरे धीरे इनर वर्क करती है तब वो धीरे धीरे बैलन्स होने लगती है दोस्त इसको बाहर निकालने की जरूरत होती है इस समय डिवाइन फेम नाइन अपने एगो के मेल ठोने से उन सारे चीजों को छोड़ने लगती है जिससे वो पहले जूड़ी थी और इसको करके उसे बहुत अच्छा फील होता था वो अपनी सोल से जूड़ने लगती है उसे फील होता है कि अब तक वो जिस तरह की जिन्दगी जी रही थी वो सब वेकार थी जिसमें वो खुद की पहचान और खुद की खुशियों को मार कर जी रही थी उसे यह 3D material चीजे होती है आकर्शक अब नहीं लगती जितनी पहले लगा करती थी जैसे उसे यह असास होता है वो अपनी सोल से जुड़ती तो इन 3D material से उपर उठने लगती है जैसे 3D relationships, desires, job वो पहले कर रही थी उन सब चीजों से वो उपर उठने लगती है जिसमें उसे वो peace and happiness मिल ही नहीं पा रही थी इन सब चीजों से DF सोचती है कि मैं की इस तरह की जिंदगी को जी रही थी पहले इस तरह पूराने belief system को तोड़ कर तूट कर उसका जो भीखर नहीं लगता है ना जो पूराने belief system उसमें जिसमें DF का ego melt होता है फिर spiritual depression होता है उसे दोस्तों इसमें DF को अपने side of self पर भी काम करना होता है और इसमें अगर मैं एक example हूँ side of self का तो मैं इस example की तरह समझा सकती हूँ की जैसे की आपको बाहर जाकर job करनी है और आपको अंदर से जिग्यासा है इस job को करने के लिए इसके लिए आपको अपने family के हर एक सदसे से पूछना पड़ेगा कि क्या मैं यह job कर सकती हूँ तो family वाले बोलेंगे की नहीं क्या जुरत है बाहर जाकर job करने की समाज में हमारा क्या इचत रह जाएगा तुम अगर बाहर जाकर job करोगी तो मत करो यह job और अगर उसका वो job उसका उसका वो hobby के रूप में भी होगा जिसे वो dance teacher बनना चाहती है pending teacher बनना चाहती है भी करना चाहती है उसकी मन पसंतिता job होगी लेकिन वो चाकर भी उसे नहीं कर पा रही होगी और वो उस career को नहीं चुन पाएगी उसको छोड़ देगी उस job को नहीं करेगी और अपनी खुशी को अपनी happiness को भूल जाएगी और जैसे उसके घर वाले उसे कहेंगे करने के लिए वो वैसा करने लगेगी चाहे DF को जीतना भी pain मिले emotional pain हो, mental pain हो, physical pain हो वो उसे सहती रहेगी लेकिन जैसे ही उसकी awakening होती है उसे यह सब चीजे धीरे-धीरे समझ में आने लगती है कि तुम्हें यह सब चीजे करनी है यह सब shadow self होती है DF की और जब उसकी awakening होती है DF की तब उसे यह सब चीजे समझ में आने लगती है और वो अपने shadow self को side को छोड़ कर आगे बढ़ती है और DF अपने soul से जुड़ती है और इन सारे belief system को change करने लगती है पुराने belief system को और shadow self को छोड़ कर आगे बढ़ती है इसी वज़ा से divine feminine की awakening होती है दोस्तों और आपको twin flame journey इसलिए दी जाती है क्योंकि आपको divine का soul purpose पूरा करना होता है जिसके लिए आप यहाँ पर आते हैं लेकिन आप आपको इस purpose को पूरा करने के लिए आपको अपने आपको change करना होता है आपको transformation से गुजरना होता है ठीक है आपको एक pure soul के रूप में convert होना पड़ता है एक pure soul जिसमें ना तो किसी के लिए ego है ना jealousy है और ना heart rate है किसी के लिए भी नहीं किसी से आपका dimensions ही change हो जाता है आपका किसी से vibrations नहीं मिलता है जब आपकी awakening होती है अब जब आप love and peace के state में आने लगते हैं जब आपने soul से जुड़ते हैं इवान फेम नाइन को बोल रही हूं मैं जहाँ वर divine आपको अपके अंदर की आपके अंदर ही feel होने लगता है तब आपको समझ में आता है कि आप यहाँ पर क्यों आए हो आप यहाँ पर किसले आए हो आपका soul purpose क्या है इस human life का क्या मकसद है आप अपनी soul से फुरी तरह से जुड़ जाती है और इससे आप लोगों की जरूरत आपको लोगों की जरूरत अब उतनी महसूस नहीं होती और जिससे पहले हुआ करती थी और अब आपको अपने divine purpose को पूरा करने से कोई भी नहीं रोक सकता अब आप अपने पीछे जाके देखती है यह DM आया आप पेन से गुजरी इन सब situations का हुआ ऐसा क्यूं हुआ यह सब आपको समझ में आने लगता है यह सब ऐसा क्यूं हुआ किसली हुआ लेकिन जब आपको transformations होता है तब आपको हर चीज में love नजर आता है और आप पहले से जादा happy and loving soul में convert हो जाती है आपको सारे people, plants, child, anything सब में एक समान की भावना नजर आने लगती है जब आप और आपका DM दोनों इसी balance state में आ जाते हैं तब जाकर आप दोनों को महसूस होता है कि आप दोनों एक ही soul के पार्ट हो और यह feeling बहुत ही प्यारी होती है आप जितना भी hard work की उसका pay की रूप में आपको DF मिलता है दोस्तो DF की awakening इसलिए होती है क्योंकि DF बहुत intuitive होती है उसकी जो feeling होती है, सबकी तरफ caring होती है, nurturing होती है intuitive होनी की वजह से वो उस dimensions से जूड़ी होती है 3D world, उस dimensions और 3D world दोनों के बीच में एक पूल सा बंदा होता है इसलिए वो divine से ज़्यादा connect होती है और उसे download जल्दी जल्दी होती है DF को spirits guides, angel की तरफ ज़्यादा attraction होता है बच्पन से ही और वो इन source से जूड़ी होती है DF को बच्पन से angel से जूड़ी बात है या उनकी presence की अनुभूती होती है या फिर feeling होती है उस type की और जो masculine energy होते हैं वो 3D world से ज़्यादा operate करते हैं जूड़े होते हैं और वो अपने emotions को ज़्यादा तवज्यू नहीं देटे वो अपने emotions से ज़्यादा connect नहीं रहोते हैं इस वज़े से उनमें ego रहता है इसलिए या emotions से जूड़े नहीं होते हैं लेकिन twin flame journey में आने के बाद आपको God के दोरा उनकी emotions को बाहर निकालने में मदद मिलती है इसलिए जो DF होती है उनको पहले ही अवेकन किया जाता है क्योंकि वो अपने emotions से ज़्यादा connect रहती है और वो सारे world 3D, 4D, 5D, 6D, 7D सबसे connect रहती है इसलिए इसकी awakening पहले होती है क्योंकि masculine emotions को deal नहीं करते हैं इसलिए DF को awakening पहले दी जाती है ताकि वो इस journey को अच्छे से समझे और इस journey को अच्छे से जाने और खूद भी awaken हो और अपने counterpart को awaken करके दोनों साथ में मिलकर, balance होकर इस 3D प्ले पर अपना soul purpose पूरा करें